रेवाड़ी जिला लंबे समय से ग्रीन जोन में था, लेकिन पिछले पाँच दिनों से एक के बाद एक पॉजिटिव केस सामने आ रहे हैं। पहले सेक्टर चार में तीन पॉजिटिव केस सामने आए, जिसके बाद में उसी से संपर्क से जुड़ा हुआ चौथा केस जो गुड़गांव पुलिस का जवान था वो सामने आया और कल आ, खटावली गांव का जो दिल्ली पुलिस का जवान है वो पॉजिटिव आया और आज एक केस और सामने आ गया। यानी अब जिले में जो पॉजिटिव केसों की संख्या है वो छः हो गई है। छठा जो केस सामने आया है वो झज्जर रोड स्थित गांव रतनथल का है और जिला प्रशासन ने, जिला उपायुक्त ने इसकी पुष्टि कर दी है और साथ ही जो मेडिकल प्रोटोकॉल के तहत गांव को पूरी तरह से सील कर दिया है और सभी की स्क्रीनिंग की जा रही है। साथ ही बफर जोन और कंटेनमेंट जोन जो घोषित किए गए हैं, जहां किसी की भी आवाजाही पर प्रतिबंध लगाया गया है। रेवाड़ी में एक के बाद एक जो पॉजिटिव केस सामने आए हैं उसने रेवाड़ी की टेंशन जरूर बढ़ा दी है, क्योंकि पहले से ही यह अनुमान लगाया जा रहा था कि जो बाहरी लोग हैं वो जिले में आवाजाही कर रहे हैं, जिसके कारण रेवाड़ी को खतरा हो सकता है और वही खतरा जो आशंका जता रही जताई जा रही थी वही अब साफ भी हो गई है, क्योंकि जो ये केस सामने आए हैं कहीं ना कहीं इनका जो कनेक्शन दिल्ली से जुड़ा हुआ है और दिल्ली से ही रेवाड़ी में कोरोना पहुंचा है। अब एहतियातन जिला प्रशासन कोरोना की चेन को तोड़ने के लिए कदम उठा रहा है। जिले में चार कंटेनमेंट जोन घोषित किए हैं, बफर जोन घोषित किए हैं। एहतियातन सभी की जो स्क्रीनिंग की जा रही है ता, ताकि कोरोना की चैन को तोड़ा सके जा सके। साथ ही जो ये कंफर्म जो केस सामने आए हैं, पॉजिटिव केस सामने आए हैं, तो इनकी कॉन्टैक्ट हिस्ट्री निकाली जा रही है। लगातार जो इनके कॉन्टैक्ट में जो लोग आए थे उनके भी सैंपल्स लिए जा रहे हैं, उनके भी टेस्ट कराए जा रहे हैं। अब ऐसे में देखना ये होगा कि जिला प्रशासन जो एक कोरोना की चेन है, जैसे दो तीन दिन में छः केस जो रेवाड़ी में पहुंच गए हैं, इस चेन को कैसे तोड़ता है। रेवाड़ी से कैमरामैन चमन शर्मा के साथ पवन कुमार।